अमेरिका में अलग बवाल चल रहा है, क्योंकि भैया American Premier League के अंदर, American Premier League के अंदर पहले तो जो ऑर्गेनाइजर्स थे उनका विवाद हुआ, उसके बाद पुलिस आती है, अंपायर को खदेड़ती हुई लेके जाती है, फिर स्टेडियम के मालिक और जो बैटिंग टीम होती है वो अंपायरिंग करते हैं। आपने देसी क्रिकेट में देखा है ना क्या होता है, आ, मतलब मेरी टीम बैटिंग कर रही है तो मेरा अंपायर खड़ा हो जाएगा, मेरी टीम का एक बंदा जिसने बैटिंग कर ली आउट हो गया है, और दूसरी तरफ से जब बैटिंग करने आएंगे तो उनकी टीम का अंपायर खड़ा होगा। ये सब कुछ हुआ कहां पे? अमेरिकन क्रिकेट प्रीमियर league में। American Premier League में, वो अमेरिका जहां पर वर्ल्ड कप होने वाला है, वो अमेरिका जो कि वर्ल्ड कप होस्ट कर रहा है वेस्ट इंडीज के साथ मिलकर। सोचिए वहां पर ये सब हो रहा है। घरेलू टी ट्वेंटी league में यानी कि American Premier League के दूसरे सीजन के सेमीफाइनल में ऑर्गेनाइजर्स और अंपायर्स के बीच में झड़प हो गई थी, जिसके बाद पुलिस बुला ली गई। पुलिस ने बहस के बाद अमेरिका में आईसीसी पैनल के अंपायर विजय प्रकाश और उनके अलावा तीन मैच ऑफिशियल्स को मैदान के बाहर खदेड़ दिया। मैच शुरू होने के आधे घंटे से ज्यादा देर हो गई थी। दस ओवर के मैच में स्टेडियम मालिक के भाई और बल्लेबाजी कर रही टीम के खिलाड़ियों ने बारी-बारी से अंपायरिंग की। सोचिए, स्टेडियम मालिक का भाई मैदान में खड़ा होकर अंपायरिंग कर रहा है और उसके बाद जो बैटिंग टीम है वो अंपायरिंग कर रहे हैं। वो भी छोटी मोटी लीग नहीं है, सात फ्रेंचाइजी टीमें इसमें खेल रही थी, सात फ्रेंचाइजी टीमें, और अमेरिका में वर्ल्ड कप होना है। डिटेल बता दूं थोड़ा सा। लीग का दूसरा सीजन उन्नीस दिसंबर से टेक्सास में खेला जा रहा था। India, Pakistan, West Indies, Afghanistan, Australia, Canada, America, इन नामों की सात टीमें वहां पर थीं। India, Pakistan, West Indies, Afghanistan, Australia, Canada और अमेरिका। अंपायर से मिली जानकारी के मुताबिक लीग ने उन्हें दस दिन के काम के बदले मिलने वाले लगभग बारह लाख अड़तालीस हजार रुपए की पेमेंट नहीं की थी। अंपायर्स को पेमेंट नहीं मिली थी, यानी कि वो कहते हैं हम जो अपना खर्चा है वो भी हम खुद ही कर रहे थे। ऐसे में उन्होंने मैचेस में अंपायरिंग करने से मना कर दिया कि भाई सेमीफाइनल में अंपायरिंग तब तक नहीं करेंगे जब तक हमारी पेमेंट नहीं हो जाती। फिर लीग ने अंपायर पर सेमीफाइनल मैच रोककर और ज्यादा पेमेंट मांगने के लिए ब्लैकमेल करने का आरोप लगा दिया। उन्होंने कहा कि हम तो पेमेंट कर रहे थे लेकिन ये लोग अब हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं, हमसे पेमेंट ज्यादा मांग रहे हैं, जिसकी वजह से भाई ये सारा इशू हुआ। लीग के मुताबिक अंपायर पच्चीस लाख रुपए का एडवांस मिलने के बाद भी ज्यादा पैसों की डिमांड कर रहे हैं। अंपायर कहते हैं कि करीब साढ़े बारह लाख रुपए नहीं दिए तो लीग वाले कह रहे हैं कि भैया पच्चीस लाख रुपए एडवांस दे दिए, उसके बाद भी ये नहीं मान रहे थे और ज्यादा पैसे मांग रहे थे, इसलिए हमने पुलिस को बुला ली। <clears throat> पिछले सीजन इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला आ, कहते हैं ना कि सुपर सैटरडे कहा जाता है। पिछले सीजन में श्रीसंत, sohailtanveer, नबी, बेन कटिंग जैसे नामी खिलाड़ियों ने की थी, जबकि chrisgayle की कप्तानी वाली प्रीमियम विंडीज की टीम फाइनल में प्रीमियम पाकिस्तान को हराकर चैंपियन बनी थी। तब टूर्नामेंट के सभी मुकाबले बेसबॉल वाले मैदान पर खेले गए थे।
अब सीजन जो दूसरा वाला हुआ, ये तो पहले सीजन की बात थी। सीजन टू में टेक्सास के मूसा क्रिकेट स्टेडियम में खेला जा रहा है। लीग के मार्केटिंग पोस्टर में इंडिया पाकिस्तान के मैच को एक शानदार बनाने के लिए सुपर सैटरडे कहा गया। एक दशमलव छह छह करोड़ रुपए की प्राइज मनी भी रखी गई। लीग का सेकंड सीजन आईसीसी से अप्रूव्ड भी हो चुका है। प्रीमियम इंडियंस ने प्रीमियम पाकिस्तान को छह रन से हराकर फाइनल मुकाबले में जगह भी बनाई। यह सब कुछ अच्छी चीज रही है ना, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे शानदार चीज रही वो पता क्या थी? वो थी इनकी लड़ाई। खैर एक और चीज बताता हूं। पहले पाकिस्तान के एक्स क्रिकेटर और फास्ट बॉलर sohailtanveer भी इस लीग में थे और उनके ऊपर भी विवाद खड़ा हो गया। तनवीर पाकिस्तान की यंग टीम के सिलेक्टर, अ, सिलेक्टर हैं और अंडर 19 World Cup की टीम ऐलान करने के फौरन बाद वो लीग खेलने चले गए। ऐसे में पीसीबी उन्हें एनओसी देने के बाद सवालों में घिर गया है। वो कह रहे हैं कि यार एक सिलेक्टर को आप लीग खेलने के लिए भेज रहे हो, इट्स लाइक के वहाब रियाज पहले तो टीम अनाउंस करें, उसके बाद जाके खुद पीएसएल खेलने लग जाए। आप सोचिए, मतलब इस तरीके की चीजें पाकिस्तान में हो रही हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में हो रही हैं। sohailtanveer एक प्रीमियम फास्ट बॉलर है, लेकिन वो, अ, American Premier League खेलने पहुंच गए। इस लीग जिसमें इतने बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं, उस लीग में ये सब देखने को मिल रहा था हमें कि भैया जमकर विवाद हो रहे हैं, अंपायर्स की पिटाई हो रही है, खदेड़ा जा रहा है उनको, तमाम तरह की चीजें सोशल मीडिया पर आई। सोशल मीडिया एक तो बड़े अच्छे अच्छे सवाल लेकर आता है, अच्छी अच्छी बातें होती है, वहीं दूसरी तरफ के लोग भी होते हैं जो दूसरी तरफ की बातें करते हैं। अब वो आए तो भैया कह रहे थे कि अंपायर को खदेड़ा गया, अंपायर वाले कह रहे हैं कि हमको साढ़े बारह लाख रुपए नहीं मिले, तो लीग वाले कह रहे हैं भैया पचास लाख रुपए मांग रहे हैं, एडवांस पेमेंट मांग रहे हैं। मतलब थोड़ा बहुत दिक्कत हो समझ में आए, पच्चीस लाख रुपए एडवांस दे दिए गए हैं। तमाम तरह की चीजें कही जा रही हैं लीग और अंपायर्स की तरफ से। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि वाकई में ये सब इश्यू होगा। आपको क्या लगता है, क्या वाकई में अंपायर की बात सही है या लीग वाले सही है? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा।